नमस्कार दोस्तों, करीब 20-30 साल पहले की अगर आप वॉरफेयर की बात करिए, 20-30 ही नहीं, अगर आप 5-10 साल पहले की भी बात करेंगे और आज के डेट में देखेंगे जो मॉडर्न वॉरफेयर है उसमें एक बहुत बड़ा अंतर आ चुका है। पहले क्या होता था कि चाहे जीत किसी की भी हुई हो, लेकिन जो नुकसान है वो दोनों पक्ष को देखने को मिलता था, दोनों देश को देखने को मिलता था। लेकिन आज के डेट में कोशिश की जाती है कि यहां पर सामने वाले देश के अंदर सामने वाला जो पक्ष है उस पर हम ज्यादा नुकसान पहुंचा सके और अपने साइड यहां पर कोई भी नुकसान ना हो। और यह पॉसिबल आज के डेट में देखने को मिला है, जिसके पास ये जो drones की फैसिलिटीज हैं, बेस्ट drones जिसके पास होंगे वो बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं हार और जीत में। और रिसेंटली आपको याद होगा जो अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच में पूरा युद्ध हुआ था, उसमें क्लियर तरह से डिसाइसिव विक्ट्री आपको जो अजरबैजान है उसकी देखने को मिलेंगी। और इसी को देखते हुए भारत अपने आप को भी बड़े पैमाने पर तैयार करने की कोशिश कर रहा है, जिसके तहत लेटेस्ट खबर आई है कि तीन बिलियन डॉलर का यहां पर जो डील है यूएस से हम drones खरीदने वाले हैं और यह दिया जाएगा Navy, Army और इंडियन Air Force को। तो बेसिकली यहां पर ये जो पर्टिकुलर आर्टिकल है वो द प्रिंट के द्वारा यहां पर बताया गया और इसके अंदर बोला गया है कि जो दोनों तीन फोर्सेज हैं हमारे, तीनों लोग एग्री कर चुके हैं यहां पर, जिसके तहत ये जो Armed Drones है, ध्यान रखिएगा drones तो है ही है लेकिन आर्म्ड है ये, इसके थ्रू जो मिसाइल्स होती हैं और जो टारगेट्स होते हैं उसको हम डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। तो ये पूरा डील तीन बिलियन डॉलर का होने वाला है। तो इसको डिटेल से जानेंगे कि अचानक से ये चीजें आई कहां से, क्या हमने पहले drones का इस्तेमाल किया है, हर एक चीज को देखने की समझने की कोशिश करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं और आपको पता है कि यहां पर नोटिफिकेशन आ चुका है, तो इसके लिए आप study iq का जो यूपीएससी कोर्स है उसको खरीद सकते हैं, जिसके तहत आपको जितने भी कॉम्प्रिहेंसिव वे में तैयारी करनी है सभी फीचर्स आपको यहां पर देखने को मिलेंगे। तो चलिए यहां पर सबसे पहले देखते हैं दोस्तों कौन से drones हम खरीद रहे हैं। तो इसका नाम ध्यान रखिएगा सी गार्डियन, ठीक है। तो इसको अलग अलग नाम से भी बोला जाता है। तो सी गार्डियन drones है। बेसिकली क्या हुआ था कि पिछले साल अक्टूबर के आसपास, ठीक है, ये न्यूज आई थी अक्टूबर के आसपास, जब हमने यहां पर दो जो ये जो drones हैं उसको ट्रायल बेसिस पर एक तरह से आप कह सकते हो इमरजेंसी के बेसिस पर हमने लिया था यूएस से और इसको Navy को दे दिया था। तो ये काफी समय से हम ऑलरेडी इसको यूज करते आ रहे हैं पिछले पांच छह महीनों से। तो फाइनली यहां पर डिसाइड कर लिया गया है Navy, Army और जो तीनों हमारी फोर्सेज हैं कि वो ज्वाइंटली थर्टी इस तरह के drones जो हैं, जो वर्जन्स हैं, उसको खरीदा जाएगा, जिसकी कुल लागत करीब तीन बिलियन डॉलर बताई जा रही है। और आपको मैं बता दूं कि ये जो पर्टिकुलर डिसीजन आया है जिसके ऊपर निर्णय जल्दी हो सकता है, तो यहां पर इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि यूएस की तरफ से, जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से जो सबसे पहले इंपॉर्टेंट पर्सन भारत के अंदर विजिट करने वाले हैं, he will be the US secretary of defence लॉयड ऑस्टिन, उनका यहां पर इसी महीने के एंड तक होते होते यहां पर भारत के अंदर विजिट है और ये जस्ट क्वाड मीटिंग के पहले है। यहां पर एक और खबर आ रही थी कि जो फर्स्ट क्वाड लीडर्स की मीटिंग होने वाली है इसी मंथ हो सकती है, हो सकता है अगले मंथ के शुरुआत में हो जाए, जहां पर यूएस, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान एक तरह से चाइना को संकेत देने की कोशिश करेंगे। तो ये सारी चीजें डिफेंस के पर्सपेक्टिव से हो रही हैं और इसी के बीच ये डिसीजन आ गया है कि हम ये वाला जो drones हैं वो खरीदने वाले हैं। लेकिन एक बड़ा क्वेश्चन आता है कि यहां पर अभी तक हमने ये जो डिसीजन है उसको लिया क्यों नहीं, क्योंकि जैसा मैं आपको बता रहा था drones का आज के डेट में इंपॉर्टेंट रोल हो गया है। तो अभी तक हमने यूएस से ये वाला डील, क्योंकि लंबे समय से चर्चा हो रही है, तो इसका एक रीजन यह है दोस्तों, बेसिकली क्या हुआ था कि तीनों जो फोर्सेज हैं उसमें से एक फोर्स इसके लिए शायद रेडी नहीं हो रही थी, ऐसा खबर आया है, जिसकी वजह से इसमें थोड़ा डिले हो गया। और फाइनली आप कह सकते हो कि जो हमारी डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल है जिसको लीड किया जाता है डिफेंस मिनिस्टर खुद राजनाथ सिंह जी के द्वारा, उसके ऊपर डिसीजन जल्दी यहां पर फॉर्मल तरीके से बताया जा सकता है। और खास बात एक और चीज यह है कि आपको पता होगा कि पहला जो ट्राई सर्विस प्रोक्योरमेंट है वो किया जाएगा। बेसिकली यहां पर चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, मतलब जो तीनों हमारे प्रमुख हैं सेना के, उनके ऊपर यहां पर एक चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की पोस्ट बनाई गई थी और वो है इस समय जनरल बिपिन रावत जी। तो इसके अंदर बेसिकली रोल क्या था कि जो तीन, तीनों फोर्सेज हैं उसको एक तरह से ऑपरेशनलाइज करना, सही तरीके से यहां पर लेके आना और यहां पर प्रोक्योरमेंट करना है अगर, तो उसको भी जल्दी से हम प्रोक्योर कर सकें। तो इसके अंदर ये पहला बड़ा डील होने वाला है, ये साइन जैसे ही होता है। तो यहां पर इनफैक्ट मैं आपको यह भी बता दूं कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन, जस्ट इलेक्शन हो रहा था यूएस में, उसके जस्ट पहले यहां पर भारत के अंदर two plus two ministerial dialogue हुआ था। जो डिफेंस और फॉरेन मिनिस्टर के बीच में डायलॉग्स होता है उसको two plus two ministerial dialogue कहते हैं, 27 अक्टूबर 2020 को। तो यहां पर यूएस बहुत ज्यादा पुश कर रहा था भारत को कि आप आप जो है इसको खरीदिए, आप ये डील साइन कर लीजिए। लेकिन क्योंकि भारत की तरफ से जब तक तीनों आ, हमारे फोर्सेज हैं वो इसके लिए एग्री नहीं कर रहे थे, तब तक हमने ये अमेरिका के प्रेशर में आकर नहीं खरीदा। लेकिन फाइनली यहां पर क्योंकि तीनों फोर्सेज हमारी रेडी हो गई हैं, इसलिए अब हम ये डील करने जा रहे हैं। लेकिन इसके अंदर एक प्राइसिंग का भी बहुत बड़ा फैक्टर है, मैं आपको बता दूं 2018 में बेसिकली क्या हुआ था, उसके पहले क्या होता था कि यूएस जो है वो हमेशा ये जो सी गार्डियन drones की हम बात कर रहे हैं, जिसकी पिक्चर आपने शुरुआत में देखी, वो अनआर्म्ड बेचना चाहता था। मतलब इसके अंदर कोई भी आर्म्स नहीं होंगे, सिर्फ सिंपली ये क्या है, सर्वेलेंस के लिए होगा। drones का मेन काम क्या होता है कि कहीं पर जाए और सर्वेलेंस कर सके, कहीं पर पता लगा सके कि यहां पर क्या गतिविधि हो रही है, क्या प्रॉब्लम हो रही है। तो ये सर्वेलेंस पर्पस के लिए यहां पर देना चाहता था। लेकिन 2018 में पहली बार यूएस ने ऑफर किया कि हम आपको आर्म्ड वर्जन भी दे सकते हैं, इसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। तो भारत क्या है, भारत पहले यह देख रहा था कि हम आर्म्ड वाला वर्जन भी लेंगे और जो अनआर्म्ड है सिर्फ सर्वेलेंस का पर्पस दोनों लेंगे, यहां पर Navy ऐसा चाहता था। लेकिन आगे चलकर यहां पर सभी के बीच में सहमति बन गई कि नहीं, हम अनआर्म्ड क्यों लेंगे, क्योंकि अल्टीमेटली हमें यहां पर ज्यादा पावर चाहिए। तो यहां पर आर्म्ड वाले drones की आवश्यकता ज्यादा है, इसलिए हम सारे जो drones हैं वो आर्म्ड वाले ही लेंगे। लेकिन प्रॉब्लम प्राइस को लेकर आ रही थी। सबसे पहले जो Navy है वो कोशिश कर रही थी कि 22 ऐसे सी गार्डियंस जो हैं वो हम खरीदेंगे जिसकी कुल लागत 2 बिलियन डॉलर आएगी। लेकिन क्योंकि प्राइस थोड़ा ज्यादा हो रहा था तो इसको घटाकर 12 कर दिया गया, लेकिन अब डिसाइड किया गया है कि टोटल 30 खरीदा जाएगा और 30 के अंदर हर एक जो फोर्सेज हैं, जैसे इंडियन आर्मी को 10 दिए जाएंगे, जो Navy है उसको 10 दिए जाएंगे और जो Air Force है उसको 10 दिए जाएंगे, तो तीनों में ये इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। और इसको ध्यान रखना है आपको, MQ-9 reaper Predator B, ये एक ही नाम है, अलग-अलग वर्जन्स के लिए है बेसिकली, जो Navy के लिए अलग-अलग वर्जन्स के लिए है, लेकिन ये एक ही है, इसको सी गार्डियन drones कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके फीचर्स क्या-क्या हैं, ये काफी लंबे समय तक चल सकता है, कैन यू इमेजिन 48 आवर्स तक लगातार ये आपका वर्क कर सकता है और 6000 नॉटिकल माइल्स तक ये कवर कर सकता है। इसके अलावा इसके अंदर जो फीचर्स हैं वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इसके अंदर आपको सेंसर्स और लेजर गाइडेड बॉम्ब्स मिलेंगे, ठीक है, एयर टू ग्राउंड मिसाइल्स इसके अंदर फिटेड है। इसके अलावा जो पे लोड हम लगा सकते हैं, जो चीजें हम इसके अंदर फिट कर सकते हैं, वो 2 टन तक किया जा सकता है, तो बहुत बड़ा है। एल्टीट्यूड भी 40,000 फीट तक ये जा सकता है। यहां पर आप देख सकते हो इसके कुछ फीचर्स जो हैं, जैसे कि अगर आप सिर्फ एयर टू ग्राउंड मिसाइल्स अगर हम लगाते हैं तो 14 इस तरह के हम लगा सकते हैं इसके अंदर, लेकिन अगर हमें लेजर गाइडेड बॉम्ब्स भी लगाना है तो 4 मिसाइल्स लगा सकते हैं और इसके साथ साथ 2 लेजर गाइडेड बॉम्ब्स भी लगा सकते हैं। इसकी टॉप स्पीड 300 माइल्स पर आवर, बहुत तेजी से भी चल सकती है। फर्स्ट हंटर किलर भी इसको कहा जाता है। तो काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है भारत के डिफेंस में। और क्योंकि इसका एंड्योरेंस बहुत लंबा है, मतलब कि लंबे समय तक ही चल सकता है, तो हमारी जो ताकत है इससे बहुत बढ़ जाएगी। अभी तक अगर आप देखोगे तो हमारे द्वारा यहां पर पी एट आई aircraft जो कि बोइंग के द्वारा बनाया जाता है, ये हम यूएस से लिए थे, इसका हम यूज कर रहे थे। ये वाला आप देख सकते हो, इसका इस्तेमाल किया जा रहा था सर्वेलेंस पर्पस से। जो Navy है वो क्या करती थी, सर्वेलेंस पर्पस से जो इंडियन ओशन का पूरा रीजन है वहां पर निगरानी रखने के लिए इसका इस्तेमाल किया करती थी। तो एक तरह से यहां पर अब क्या होगा कि सप्लीमेंट करेगा ये जो आपका आ गया है अब drones, इसको हम बड़ी मात्रा में अच्छे से यूज कर सकते हैं और यहां पर अटैक वगैरह के समय भी उसका इस्तेमाल किया जा सकता है। और इसके अलावा भी मैं बता दूं, कई सारे कॉन्ट्रैक्ट्स को लेकर चर्चा चल रही है, जो drone के कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, जैसे कि यहां पर एक प्रोजेक्ट चीता है, आपके exam में आ सकता है। प्रोजेक्ट चीता के तहत क्या किया जा रहा है कि जो इजराइल का ये जो Heron medium altitude long endurance drone है, ये हमारे पास है अभी, लेकिन इसको हम क्या कर रहे हैं, अपग्रेड कर रहे हैं। इसके अंदर आर्म्स वगैरह लगवाए जा रहे हैं ताकि अटैक के समय भी इसका इस्तेमाल किया जाए। तो ये प्रोजेक्ट चीता के तहत इसका कॉन्ट्रैक्ट करीब 5500 करोड़ के आसपास है, मतलब 1 बिलियन डॉलर से कम है थोड़ा सा, लेकिन स्टिल कह सकते हैं एक बड़ा प्रोजेक्ट है। इसके अलावा यहां पर Navy के द्वारा, इंडियन Navy के द्वारा 10 और naval ship borne unarmed aerial system जो है वो भी बोइंग से लेने की कोशिश की जा रही है। लेट्स सी कि ये डील कब आता है। लेकिन इसके अलावा एक और चीज है, Navy की मैं बात कर रहा हूं, यहां पर जो माइन स्वीपर्स वेसल्स हैं वो भी यहां पर लिए जाएंगे। माइन स्वीपर्स क्या होता है आप देख सकते हो, ये यूएस से हम लेने की कोशिश कर रहे हैं। यहां पर जैसे लैंड माइंस आपने सुना होगा, टैंकर टैंक्स वगैरह जब जाते हैं और लैंड माइंस पर आते हैं तो वो ब्लास्ट हो जाता है। तो इसी तरह से समुद्र के अंदर भी इस तरह के आपको सी माइंस भी देखने को मिलेंगे। तो वहां पर क्या होगा कि ये जो माइन स्वीपर्स हैं उसको डिटेक्ट कर सकते हैं, तो ये भी लेने की कोशिश की जा रही है। तो जाने से पहले हम कह सकते हैं कि डेफिनेटली जिस तरह से लेटेस्ट हमने अभी देखा अजरबैजान और अर्मेनिया के बीच में जो पूरा फाइट था, तो मॉडर्न वॉरफेयर में ये जो drones हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे और भारत को स्पेशली अपने आप को इसको लेकर पहले से ही तैयार हो जाना चाहिए। तो ये वाला जो पूरा डील है तो भारत की जो सेना है, जो डिफेंस है हमारा, उसको और ज्यादा मजबूत करने की कोशिश करेगा। जाने से पहले यहां पर क्योंकि हम drones की बात कर रहे हैं, यूए, यूएवी की बात कर रहे हैं, तो क्या आप मुझे वो नाम बता सकते हो कि 1996 में कर्नाटका के अंदर जो कोलार है वहां पर इंडिया ने सक्सेसफुली टेस्ट किया था फ्लाइट्स ऑफ यूएवी, इसका नाम क्या था, क्या बता सकते हो उस समय सबसे पहली बार? तो इसका जो राइट आंसर है हमेशा की तरह मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.